ये हमारे निताओं को जेल में डालते जा रहे हैं, इन्होंने मेरे को जेल में डाल दिया, मनी सिसोधिया को जेल में डाल दिया, सतिंदर जैन को जेल में डाल दिया, संजय सिंग को जेल में डाल दिया, आज मेरे पी ए को जेल में डाल दिया, अब ये कह रहे हैं, रागफ को जेल में क्यों डालना चाहते हैं हमारा कसूर क्या है हमारा कसूर यह है कि हमने दिल्ली के अंदर गरीब बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा का इंतजाम किया सरकारी स्कूल शांदार बनाए यह नहीं बना सकते इसलिए यह सरकारी स्कूल दिल्ली के रोकना चाहते हैं हम हमारा कसूर ही है कि हमने दिल्ली के अंदर मोहला क्लिनिक बनाए, सरकारी अस्पताल बनाए, लोगों के लिए फ्री दवाई का इंतिजाम किया, अच्छे इलाज का इंतिजाम किया, ये नहीं कर पा रहे, इसलिए दिल्ली के अस्पतालों को और मोहला क्लिनिक और इलाज को र नाुखना चाहते हैं हमारा राक सूर है कि हमने डिली वालों की बिंग ठाल रगी यह फुली बंद करना चाहते हैं लोगों के बसकी बात नहीं दिल्ध बिझुकर है यह में प्रधान ज Anastic मंत्री जी को बोलना चाहता हूं प्रिधान मंत्री जी आप ये जेल-जेल का खेल खेल रहे हो कभी एक को जेल में डालते हो कभी मने से सो दिया को कभी अर्विंद केजरिवाल को कभी संजय सिंग को कल मैं 12 बजे अपने सभी बड़े नेताओं के साथ MLA's MPs सब के साथ 12 बजे आम आदमी पार्टी के नेताओं को जेल में डालके आम आदमी पार्टी को क्रश कर लोगे ऐसे आम आदमी पार्टी क्रश नहीं होने वाली आप एक पर जाड डालके देख लोगे आम आदमी पार्टी एक विचार है जो पूरे देश के अंदर लोगों के दिल में चला गया जितने आप आम आदमी पार्टी के नेताओं को डालोगी जेल में, उससे सौ गुना नेताओं इस ये देश पैदा करेगा। कल बारा बजे मैं अपने सभी नेताओं के साथ बीजेपी हेड़कॉर्टर आ रहा हूँ, जिसको आपको जेल में डालना देज जेल में खुतु है।